तो हेलो Friends, आज हम बात करने वाले हैं जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Infinix Note 30 5G mobile phone, जो आता है 108 मेगापिक्सल के कैमरे के साथ। इसके अंदर आपको 2K camera support मिलता है, मतलब 2K 30 FPS पे वीडियो बना सकते हैं। ये है हमारा फ़ोन जो है पंद्रह हज़ार रुपये का मिल जाता है। और वहीं हमारे पास दूसरा मोबाइल फ़ोन है जिसका आज हम कंपेयर करने वाले हैं, जो जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है iQOO Z7 Pro 5G mobile phone, और इसके अंदर आपको 4K support मिलता है 30 FPS के साथ और चौंसठ मेगापिक्सल का इसका कैमरा है। तो देखते हैं हमारा जो 108 मेगापिक्सल का कैमरे की क्वालिटी अच्छी है 2K के साथ या फिर 4K के साथ 64 मेगापिक्सल की कैमरा क्वालिटी अच्छी है। तो देखते हैं इस वीडियो में। प्राइस रेंज की बता दूं तो ये जो हमारा फ़ोन है ये इस टाइम आपको चौबीस हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा। तो फटाफट चलते हैं वीडियो की ओर, देख लेते हैं इन दोनों का कंपैरिजन कि कौन सा मोबाइल फ़ोन बेस्ट है। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम दोनों में ही जो हमारा कैमरे का सेक्शन है हम उसे कर लेंगे एक्टिव। तो मैं आ जाता हूँ फ़ोन में और फ़ोन में आने के बाद मैंने कैमरे के सेक्शन को कर लिया है एक्टिव। कैमरे के सेक्शन को एक्टिव करने के बाद आप देख सकते हैं एक जो हमारा फ़ोन है वो आपको देखने में लग रहा है काफ़ी डार्क कलर दिखा रहा है और एक जो है काफ़ी लाइट कलर दिखा रहा है। तो आ जाते हैं दोनों की जो हमारी वीडियो का सेक्शन है उसके अंदर और फटाफट देख लेते हैं कि क्या-क्या हमें इसमें ऑप्शंस मिलते हैं ऊपर के साइड में। सबसे पहले अभी आप देख सकते हैं हमारा जो iQOO है उसके अंदर हमने 4K पे सेट कर दिया है रेजोल्यूशन, ठीक है ना, 4K 30 FPS पे हमने जो इसका रेजोल्यूशन है वो सेट कर दिया है। और जो हमारा मोबाइल फ़ोन है infinix Note 30 उसके अंदर हमने 2K 30 FPS पे सेट कर दिया है, क्योंकि इसके अंदर 4K support नहीं मिलता है तो आप 2K versus 4K का ही रेजोल्यूशन देख सकते हैं। बाकी मैंने और भी चीज़ें बता दी हैं शुरू में ही, तो अभी ज़्यादा उस चीज़ में बात नहीं करेंगे। आ जाते हैं हमारा जो फ़ोन है उसकी जो क्वालिटी है उसके कंपेयर में देख लेते हैं कैसी क्या क्वालिटी मिलती है। रही बात Note 30 में आप स्टेबल मोड ऑन नहीं कर सकते, बल्कि iQOO में आप जो है स्टेबल मोड ऑन रख सकते हैं। तो ये थोड़े से फंक्शंस थे जो मैंने बता दिए। बाकी अब जो है दोनों की मैं वीडियो वगैरह स्टार्ट कर देता हूँ और देख लेते हैं कि कैसी क्या वीडियो क्वालिटी मिलती है दोनों में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने जो है वीडियो शूट जो है स्टार्ट कर दिया है दोनों फ़ोन में। जैसा कि अभी आप देख ही सकते हैं हमने दोनों फ़ोन में वीडियो शूट स्टार्ट कर दिया। अभी हम Note 13 में जूम कर रहे हैं और जूम आउट कर रहे हैं, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं। और वहीं हमने हॉट 30 में जूम इन और जूम आउट कर दिया है, जैसा कि अभी आप देख ही सकते हैं। दोनों फ़ोन में हमने जो है जूमिंग जूम आउट का टेस्ट कर रहे हैं। बाकी अभी देख सकते हैं इसकी जो जूम है इसमें हमने टेन एक्स जूम कर दिया है और वापस नॉर्मल कर दिया है। और इसी के साथ iQOO वाले में भी हमने टेन एक्स करके वापस जूम आउट कर दिया था। तो अभी थोड़ी सी हम फुटेज वगैरह ले रहे हैं। और जैसा मैंने बताया था Infinix Note 30 में 108 मेगापिक्सल का कैमरा है और वहीं iQOO में हमारा 64 मेगापिक्सल का कैमरा है। और हमारा जो Infinix है उसकी वीडियो भी शूट कर ली हमने और हमारा जो iQOO दोनों की वीडियो हमने शूट कर ली है। बाकी आप वीडियो देख सकते हैं, मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं एक तरफ हमारा जो है Infinix Note 30 का जो वीडियो देख सकते हैं, इसके जो कलर्स है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क आ रहे हैं, जैसे पेड़ पौधे हैं, पत्तियां हैं, जैसे ग्रीन कलर जो है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क आ रहा है, तो वो लेकिन वो रियलिस्टिक नहीं लग रहा है मुझे। आपको भी देखना, देखने में आ रहा होगा रियलिस्टिक नहीं लग रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ हरी भरी कलर्स वगैरह हैं, ज़्यादा ही डार्क कर दे रहा है। और वहीं अगर हम iQOO में जाएं तो iQOO में जो ग्रास हैं, वो जो कलर्स हैं वो बिल्कुल स्टेबल हैं, जैसा मतलब, अ, मान के चलिए जो नेचुरल बोल सकते हैं, जैसा आपको नेचुरली दिखते हैं कलर, बिल्कुल वैसे ही जो है आपका iQOO शो कर रहा है। और infinix जो है वो थोड़ा इन्हेंस कर रहा है और उसे ग्रीन इफेक्ट थोड़ा ज़्यादा लगा दे रहा है। तो इस वजह से जो है हमारा जो, आ, infinix Note 30 है उसकी जो कैमरा क्वालिटी है वो मुझे थोड़ी सी लगी डाउन, क्योंकि इसके जो कलर्स हैं ज़्यादा ब्राइट के चक्कर में वो रियलिस्टिक जो है परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। बाकी infinix जो हमारा Note 30 है उसमें कलर्स काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर दिए गए। और वहीं हम iQOO पे बात करें तो iQOO में देख सकते हैं कलर्स थोड़े से कम हैं लेकिन स्टेबल हैं। इसमें आपको ऐसा नहीं लगेगा कि अलग से कुछ कलर्स वगैरह ज़्यादा ही ऐड कर दिए हैं, एकदम लग रहा है रियलिस्टिक टाइप का। तो ये जो है आपका जो, आ, iQOO है ये रियलिस्टिक परफॉर्म कर रहा है। इसकी जो कैमरा क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी लगी मुझे। खाली 108 मेगापिक्सल के कैमरे से मतलब कुछ नहीं होता, आपके जो कैमरे की स्टेबिलिटी, कैसा क्या सॉफ्टवेयर वगैरह चल रहा है, उस सॉफ्टवेयर पे भी काफ़ी चीज़ें निर्भर होती हैं। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं विनर होता है हमारा iQOO का, जो हमारा 4K का रेजोल्यूशन है वीडियो का, वो काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करा। वहीं infinix भी ठीक ठाक था, लेकिन इसके कलर्स ज़्यादा ही infinix के फ़ोन में जो ग्रीन वगैरह, ग्रीन इफेक्ट्स वगैरह थोड़े ज़्यादा ही यूज़ होते हैं। बाकी फाइनली कंक्लूज़न हमारा तो यही है कि iQOO काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करता है। बाकी आपको क्या लगता है कि infinix Note 30 या iQOO में से कौन सा फ़ोन बेस्ट है, अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो हेलो Friends, आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको infinix की जो कैमरा क्वालिटी है वो अच्छी लगी 4K की या हमारे जो है iQOO की। तो अगर iQOO की अच्छी लगी हो या infinix की जो भी लगी हो वो कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन हमें ज़रूर बता दीजिएगा। बाकी मैं अपना ओपिनियन बता दूं, मुझे जो है iQOO की जो कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी, कलर्स थोड़े डार्क थे लेकिन फ़ोन जो इसका जो कैमरा है 4K वो काफ़ी अच्छा था, 108 मेगापिक्सल से काफ़ी अच्छा फ़ोन और प्राइस के हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा महंगा फ़ोन है iQOO Z7 Pro 5G mobile phone, और ये जो है हमारा 15,000 का है infinix फ़ोन। तो दोनों में से प्राइस के हिसाब से भी कंपेयर करें तो ये फ़ोन थोड़ा महंगा है, लेकिन महंगे के साथ कैमरा क्वालिटी भी अच्छी है, लेकिन इसकी भी 15,000 के हिसाब से ठीक ठाक क्वालिटी। आपको क्या लगता है कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, कौन सी कैमरे की क्वालिटी अच्छी लगी, वो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बाकी ऐसे ही और इंटरेस्टिंग टॉपिक के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को भी कर लीजिएगा लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।